हाँ तो देखिए इस वीडियो में Exercise three point one discuss करेंगे। क्लास एट से लिया गया क्वेश्चन है कि what will be the unit digit in the square of following numbers. जैसे सिक्सटीन है तो ये तो क्वेश्चन आसान है कि सिक्सटीन का square होता है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, तो हम बता देंगे यूनिट के स्थान पे कौन सा डिजिट आएगा। लेकिन यही नंबर जब बड़ा होते चला जाएगा और बहुत बड़ा होते चला जाएगा तो समस्या बढ़ जाएगा। तो उस समस्या से हम कैसे निकलेंगे इस वीडियो में जानेंगे, हम कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए जो देखेंगे क्वेश्चन है सिक्सटीन, तो इसके इसका बात करते हैं हम लोग यूनिट डिजिट का। तो यूनिट डिजिट की बात हो रही है तो unit digit of sixteen is six. Unit digit जो है सिक्सटीन का क्या है, सिक्स है। एंड अगर हम बात करें सिक्स के square की तो सिक्स का square आता है थर्टी सिक्स, सिक्स का square क्या आता है थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स के यूनिट डिजिट क्या है तो सिक्स है, यानी कि आंसर अपना सिक्स होगा। लेकिन इसको लिखेंगे कैसे एक प्रॉपर वे में, तो लिखेंगे since the unit digit of thirty six is six, hence, अतः हम बोल पाएंगे hence the unit digit of the square of the given number given number is six, और यही अपना फाइनल आंसर हो गया। Question number second two hundred fifty three है, इसका square करेंगे, समय बर्बाद होगा लेकिन हम ये मेथड जान चुके हैं तो इस मेथड से बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। यूनिट डिजिट जो है थ्री है और थ्री का square करेंगे और थ्री का square रिजल्ट हमें नाइन देता है, और नाइन के यूनिट स्थान पे यूनिट प्लेस पे क्या है तो यूनिट प्लेस पे तो नाइन अकेला है, इकलौता है, तो नाइन ही इसका आंसर होगा। और लैंग्वेज हूबहू इसी की तरह बना देंगे। और भी क्वेश्चन जो बच जाते हैं C D E F G और एच जो है वो खुद कर लेना है, do your self. तो लास्ट क्वेश्चन हम लोग <coughs> देख रहे हैं, एच जो है बहुत ही बड़ा वैल्यू है four eight seven six nine three seven. अगर हम लोग ये मेथड नहीं जानते तो जनरली बच्चा क्या करता है four eight seven six nine three और सेवन और फिर लिखता है four eight seven six nine three और सेवन, इसको मल्टीप्लाई करके और इसके आंसर तक पहुंचता है और समय की बर्बादी करते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं करना है, यहाँ देखना है यूनिट डिजिट क्या है, तो सेवन है, और यूनिट डिजिट का square करना है और उसका square का रिजल्ट जो आता है उसका यूनिट डिजिट देखना है। तो उसका यूनिट डिजिट क्या है, नाइन है, और नाइन ही इसका फाइनल आंसर होगा। और लैंग्वेज की जहाँ तक की बात है, क्वेश्चन नंबर वन में जैसा हमने बताया सेम लैंग्वेज यूज करना है। बचे हुए जो क्वेश्चन बच जाते हैं C, D, E, F, G and H, जो कि आप लोग को खुद करना है, do your self. देखेंगे next question, question number two इसी वीडियो में। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान से पढ़िए, समझिए क्या है question. Which of the following number would have digit six at unit place. कि हम लोगों को ऐसा बोला क्वेश्चन में कि ये सभी नंबर का square करना है और ये सभी नंबर का जब square करेंगे तो यूनिट प्लेस पे कौन सा नंबर आएगा, तो यूनिट प्लेस पे कौन सा नंबर आएगा वह बताने के लिए जनरल बच्चा फिर से वही काम करेगा। जैसे नाइनटीन का square है तो वो बच्चा करेगा नाइनटीन मल्टीप्लाई नाइनटीन, ठीक है, और समय की बर्बादी। इस तरह से देखिएगा क्वेश्चन नंबर एच जो है उसको अगर वो करेगा बच्चा तो nine four eight seven multiply करेगा और नाइन फोर एट सेवन, समय कितना ज़्यादा किल होगा यहाँ पे। तो इससे बचने के लिए हम लोग क्या करेंगे, स्मार्ट वर्क करते हैं। वो कैसे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर हम लोग टू जो करने जा रहे हैं उसका ए ए को देखेंगे, बी को, सी को, सभी क्वेश्चन को देखेंगे ध्यान से। देखिए एक चीज़ देखते हैं हम लोग, यूनिट डिजिट ऑफ नाइनटीन का square का बात कर रहे हैं जो इक्वल होगा यूनिट डिजिट ऑफ नाइन के square के। डिसीजन कौन लेगा, यूनिट प्लेस पे, यूनिट प्लेस पे जो वैल्यू होगा उसी से पता चलेगा। तो नाइन का square का यूनिट वैल्यू क्या आएगा, वन आएगा, यानी एट्टी वन आएगा, एट्टी वन का यानी कि क्या आएगा, वन आएगा। ठीक इसी प्रकार जैसे ए में यह बात हमने लिखा, बी में हम लिखेंगे तो लिखेंगे क्या चीज़, सेम चीज़ लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे एट्टी फोर, एट्टी फोर का square is equal to यहाँ पर यूनिट डिजिट ऑफ लिखेंगे फोर का square और फोर का square सिक्सटीन और सिक्सटीन का यूनिट स्थान पे क्या आएगा, सिक्स आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप देख सकते हो नाइन का Square एट्टी वन आता है, यहाँ पर क्या आ जाता है फोर का Square सिक्सटीन आता है। लेकिन यूनिट की बात हो रही है तो यूनिट कहाँ आ रहा है, ये यूनिट है, ये यूनिट को बताता है, इकाई स्थान को बताता है, ये यूनिट को बताता है। और हमसे पूछा जा रहा था कहाँ सिक्स दिखेगा, तो एक जगह हमें दिखा है क्या चीज़, एट्टी फोर के लिए सिक्स दिखा है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार हम सी नंबर जो करेंगे उसमें भी सेम चीज़ यही लिखेंगे। अब यहाँ पर लिख देंगे हम लोग फोर थ्री सिक्स एट का square is equal to same कहानी, और यहाँ लिखेंगे एट का Square जो कि आएगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर, और फोर जो है वह है यूनिट प्लेस, ठीक है, बात समझ में आ रहा होगा। डी नंबर देखेंगे, डी नंबर में सेम कहानी लिखेंगे और three two five eight four six का Square लिखेंगे is equal to, इसके भी यूनिट के जगह पे क्या है सिक्स का Square है, और सिक्स का Square देता है थर्टी सिक्स, और यहाँ पर सिक्स दे रहा है यूनिट के स्थान पे। ई नंबर क्वेश्चन जो देख करेंगे हम लोग उसमें भी देखेंगे सेम यही चीज़, और eight four seven six nine का Square, आप लोग ये लैंग्वेज लिखिएगा, is equal to यहाँ भी नाइन का Square है और रिजल्ट के तौर पे एट्टी वन दे रहा है, और यहाँ पर एक आ रहा है यूनिट के स्थान पे। एफ नंबर क्वेश्चन जो करेंगे one four two seven eight का Square, और यहाँ भी हमने देखा एट का Square देता है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर देता है और यहाँ फोर दे रहा है। क्वेश्चन नंबर जी जो है वह है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर का Square, और यहाँ भी हमने देखा फोर का Square सिक्सटीन दे रहा है और इकाई के स्थान पे, यूनिट के स्थान पे सिक्स दे रहा है। एच नंबर क्वेश्चन जो है उसमें भी देख सकते हो आप नाइन फोर एट सेवन का Square दे रहा है, और यहाँ भी हमने देखा रिजल्ट के तौर पे सेवन का Square यानी कि फोर्टी नाइन दे रहा है और यहाँ नाइन है। क्वेश्चन में हमें रिक्वायरमेंट क्या था उस चीज़ पे थोड़ा ध्यान देते हैं। बोल रहा है would have digit six at unit place पे, यूनिट के स्थान पे सिक्स आना है, कब कब आ रहा है तो देख सकते हो यहाँ आ रहा है रिजल्ट सिक्स, यहाँ आ रहा है रिजल्ट सिक्स और यहाँ आ रहा है रिजल्ट सिक्स, और वो वैल्यू क्या है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर है, वो वैल्यू क्या है तो यहाँ पर देखिए three two five eight four six है और यहाँ पर है एट्टी फोर। तो ये सभी वैल्यू के लिए वो चीज़ आ रहा है, तो हम लास्ट में लिख सकते हैं ये बात। So एट्टी फोर का square comma three two five eight four six का square and three two four का square will have the digit six at its unit place। तो यही अपना फाइनल आंसर हो गया। ये वन, ये ये और ये आंसर हो गया। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा। यदि आप लोग को इसका आंसर यस नो में देना होगा तो आप कैसे दोगे यस और नो में इसका जवाब? तो आप देख सकते हो एक आ रहा है, क्वेश्चन में सिक्स लाना था, तो ये तो आंसर में यह दिया होगा नो, ये दिया होगा यस क्योंकि इसके लास्ट में सिक्स आ रहा है और सिक्स का रिक्वायरमेंट है, इसमें नहीं आ रहा है सिक्स, तो इसके लिए दिया होगा नो। इसके लिए दिया होगा यस क्योंकि इसके लास्ट में क्या है, सिक्स है। इसके लिए दिया होगा नो क्योंकि इसके लास्ट में वन है। इसके लिए दिया होगा नो क्योंकि इसके लास्ट में फोर है। इसके लिए दिया होगा यस क्योंकि इसके लास्ट में सिक्स है, और इसके लिए भी नो दिया होगा क्योंकि इसके लास्ट में नाइन है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्ड देखेंगे इसके बाद। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड कितना इजी क्वेश्चन है। पूछा हमसे जा रहा है how many square numbers are there between one and hundred. हमसे पूछा ये जा रहा है कि एक और सौ के बीच में कितने ऐसे नंबर होंगे जो एक square नंबर होंगे। Square नंबर जिसका हम लोग square root बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं बिना पॉइंट के। जैसे बात करते हैं सबसे पहले हम लोग जैसे लिखते हैं वन का square तो हमें रिजल्ट के तौर पे मिलता है वन, टू का square तो हमें रिजल्ट के तौर पे मिलता है फोर, थ्री का square हमें रिजल्ट के तौर पे मिलता है नाइन, फोर का square हमें रिजल्ट के तौर पे मिलता है सिक्सटीन, जबकि फाइव का square हमें रिजल्ट के तौर पे मिलता है ट्वेंटी फाइव, सिक्स का square हम करें तो मिलता है थर्टी सिक्स, सेवन का square करें तो हमें मिलता है फोर्टी नाइन, एट का square करें तो मिलता है हमें सिक्सटी फोर, नाइन का square करने पे हमें एट्टी वन मिलता है, जबकि हंड्रेड का square करने पे सॉरी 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 टेन का square करने पे हमें मिलता है हंड्रेड। ये टेन का square है, टेन का square हंड्रेड। तो वन का रूट निकाल सकते हैं आसानी से, फोर का, नाइन का, सिक्सटीन का, ट्वेंटी फाइव का, थर्टी सिक्स का, फोर्टी नाइन का, सिक्सटी फोर का, एट्टी वन का और हंड्रेड का square root निकाला जा सकता है। इस क्वेश्चन को अगर बहुत ही ध्यान से आप पढ़ते हो तो इसका आंसर आपको जो बुक में दिया है वो नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन बोला है बिटवीन का मतलब होता है बीच में।
वन और हंड्रेड के बीच में। वन हंड्रेड के बीच में यानी कि वन को छोड़कर और हंड्रेड को छोड़कर बात हो रहा है। तो इसके इसको छोड़ने के बाद हमारे पास बच जाता है one two three four five six seven eight ही नंबर बच जाते हैं। तो अपना आंसर जो आना है वो एट आना है। तो हम बोल पाएंगे therefore on counting on counting we can see that, हमने देखा, हमने जब काउंटिंग किया तो हमने देखा we can see that there are eight perfect square numbers between one and hundred, one to hundred. ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे फोर। ठीक, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ही आसान। Find the largest three digit number which is a perfect square. सबसे पहली बात तो ये कि थ्री डिजिट का सबसे लार्जेस्ट लार्जेस्ट नंबर की बात होती है तो ट्रिपल नाइन होता है, ये सभी हम लोग जानते हैं। तो यह बात सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं, लिख देते हैं। ग्रेटेस्ट बोलिए या लार्जेस्ट, ग्रेटेस्ट भी बोल सकते हैं आप, या आप बोल सकते हैं largest. Largest number of three digit. तो थ्री डिजिट का सबसे लार्जेस्ट नंबर जो है nine nine nine, triple nine होता है। हमसे ये पूछा जा रहा है कि थ्री डिजिट का सबसे लार्जेस्ट नंबर बताइए, वो सबसे लार्जेस्ट नंबर बताइए जो एक परफेक्ट square नंबर हो। तो हम लोग इसका डिवीजन मेथड से हम लोग इसका क्या करते हैं, square निकालने चलते हैं, square root करते हैं। थ्री से लगाते हैं, पेयर पेयर लगा करके थ्री, तो नाइन देता है, ये कैंसिल, थ्री थ्री ऐड करने पे सिक्स और यहाँ से डबल नाइन आ जाता है। टू टाइम्स लगाने पे ज़्यादा हो जाएगा तो वन टाइम्स लगाते हैं, वन टाइम्स जैसे ही लगाते हैं हमें थर्टी एट बचा हुआ मिलता है। ठीक है, तो थर्टी एट हमें मिलता है, तो वो बात हम यहाँ पर लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, नीचे भी आप लिख सकते हो, यहाँ पर पास जगह है इसलिए यहाँ लिख रहे हैं ताकि नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं पे हम लोग हटा दे। Here रिमाइंडर क्या बच जाता है, is equal to thirty eight हमें बच जाता है। So largest three digit number which is a perfect square is equal to nine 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 minus thirty eight. यहाँ पे आप लोग सवाल उठा सकते हो कि आपने ऐसा क्यों किया। अगर यहाँ इकसठ नहीं होता, यानी इसमें इकसठ नहीं होता, इकसठ कम होता, तो इकतीस टाइम्स में ये कट जाता, यहाँ पे कुछ नहीं बचता। यानी इकतीस इंटू इकतीस करने पे हमें जो रिजल्ट मिलता ना वो मिलता नाइन सिक्स वन, जो कि इकतीस का एक square होता, क्योंकि बत्तीस का जैसे ही square करेंगे हम लोग दस सौ चौबीस आ जाएगा, और यह दस सौ चौबीस जो है वो थ्री डिजिट का कोई हिसाब से नंबर नहीं है, फोर डिजिट का है। और हमसे डिमांड में था क्वेश्चन कि थ्री डिजिट का सबसे लार्जेस्ट या बोल सकते ग्रेटेस्ट नंबर का रिक्वायरमेंट था। तो ये अड़तीस नहीं होता इसके पास, तो ये कैंसिल हो जाता है यहाँ पे, यानी क्या हो जाएगा नाइन सिक्स वन होगा वो रिक्वायर्ड नंबर। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन समझ में आएगा। क्वेश्चन नंबर हम लोग फाइव देखेंगे इसी वीडियो में, ये पूरे एक्सरसाइज को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला कि find the smallest four digit number which is a perfect square. कितना आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि फोर डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है, वन थाउजेंड, एक हज़ार। वो बात हम लिख ले तो अच्छा होगा। चलिए इसका भी सॉल्यूशन करते हैं। तो लिख देते हैं the smallest four digit number is equal to one thousand. ठीक है, अब इसका हम लोग square root निकालते हैं। तो ये बात भी लिख देते हैं square root of one thousand. So हम बोलेंगे the square root of one thousand. तो वन थाउजेंड का square root हम लोग निकालते हैं, वही डिवीजन मेथड इस्तेमाल करके। थ्री टाइम्स में नाइन आएगा, वन थ्री थ्री ऐड करने पर सिक्स, फिर से वन टाइम्स लगाएंगे, अकेला नहीं डबल जीरो उतरता है, ये सब तो आप लोग जानते ही होंगे। यहाँ से आ जाता है सिक्सटी वन, और जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो थर्टी नाइन आ जाता है। थर्टी नाइन इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो जो हमें नंबर मिलेगा वो नंबर तो थ्री डिजिट में चला जाएगा। हमसे रिक्वायरमेंट बोल रहा है क्या कि फोर डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नंबर निकालने के लिए। नाउ अब हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा भेजा लगा सकते हैं। थर्टी वन का अगर square करने चले, थर्टी वन का square जो होगा वह वन थाउजेंड से जाहिर सी बात हो छोटा होगा, क्योंकि थर्टी वन का square करने चल रहे हैं आप। यहाँ पर देखिए थर्टी नाइन अभी भी बच जा रहा है, यानी इससे छोटा वैल्यू जाएगा थर्टी वन का square. जबकि बात किया जाए थर्टी वन के जस्ट बाद वाला थर्टी टू का square, तो ये ग्रेटर होगा वन थाउजेंड से। तो देखिएगा यहाँ पर हम लोग चेक भी कर पाएंगे, थर्टी वन का square जो अपना आएगा वो नाइन, तो देखा हमने थर्टी वन का square नाइन सिक्स वन आता है, जो कि वन थाउजेंड से लेस देन है, जबकि थर्टी टू का square दस सौ चौबीस आता है, जो कि वन थाउजेंड से ग्रेटर देन है। यानी कि सबसे छोटा फोर डिजिट का नंबर क्या आएगा, दस सौ चौबीस ही होगा। यह बात हम लोग जान पाए हैं, क्योंकि दस देखिए हज़ार के जस्ट बाद तो दस सौ चौबीस आना है, उसके बीच में और कोई नंबर आप लेकर के देखोगे वो नहीं आएगा perfect square root number. So हम बोल पाएंगे the list का मतलब होता है छोटा फोर डिजिट नंबर जो होगा number that is that is a perfect square is thirty two का square, यानी कि आ गया दस सौ चौबीस। यही अपना फाइनल आंसर हुआ। क्वेश्चन है कि by what least number should be following number be divided to get a perfect square. ये फॉलोइंग नंबर तो है नहीं, फॉलोइंग नंबर ये है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन जो है उसमें है सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट। इसमें कौन ऐसे नंबर से वह छोटा छोटा कौन ऐसा नंबर है जिससे इसको डिवाइड कर दे तो एक परफेक्ट square नंबर बन जाए। उसके लिए सबसे पहले हम लोग इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, उसमें नंबरों का पेयर ढूंढेंगे, जिसका पेयर नहीं होगा उसको हटाना पड़ेगा, यानी कि उससे डिवाइड करना होगा। तो देखिए कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को। Four hundred sorry six hundred forty eight two से डिविजिबल होगा क्योंकि यूनिट स्थान पे है एट, तो आ जाएगा थ्री टू फोर। टू से करेंगे, करते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। थ्री से आएगा ट्वेंटी सेवन, थ्री से आएगा नाइन और थ्री से आएगा थ्री। हमने से यहाँ पे देखा कि Four six four eight जो है वह इक्वल है two multiply two multiply two multiply three multiply three multiply three multiply three के। यानी कि यहाँ पर इसका पेयर तो है, इसका पेयर तो है, इसका पेयर तो है, लेकिन ये दो का पेयर नहीं है, बेचारा अकेला आया है तो अकेला ही जाएगा। इसको हटाना पड़ेगा, जाने के लिए भगाना पड़ेगा, भगाने के लिए भाग देना होगा, भागना यानी कि डिवाइड करना होगा। तो हेयर हम बोल सकते हैं six four eight has two pairs, one two and sorry three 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 T H R D W three pairs of product and multiple of one more two। हमने यहाँ पर देखा थ्री पेयर तो मिल रहे हैं, लेकिन इसमें मल्टीप्लाई एक दो एक्स्ट्रा से किया गया है। देयरफॉर देयरफॉर हम क्या बोल पाएंगे, four sorry six hundred forty eight has to be divided by two divided by two to get to get a perfect perfect a square, to perfect a square, यानी कि six hundred forty eight is equal to two का square मल्टीप्लाई थ्री का square मल्टीप्लाई थ्री का square multiply two to the power one है। यानी न्यू नंबर जो अपना आएगा, न्यू नंबर में ये टू नहीं होना चाहिए, that means six hundred forty eight divided by two होना चाहिए। टू से डिवाइड करोगे तो आपका जो वैल्यू आएगा तो सिंपल सा आप भेजा लगाओगे, या तो टू से डिवाइड करके लगाओ या इसके square करके मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आ जाएगा आपके पास। जैसे टू का square मल्टीप्लाई थ्री का square मल्टीप्लाई थ्री का square, यही तो रिजल्ट होगा। टू का square फोर मल्टीप्लाई थ्री का square नाइन मल्टीप्लाई नाइन। अब सबको मल्टीप्लाई करोगे तो जो रिजल्ट आएगा वो आंसर होगा। तो देखिएगा नौ चौका के छत्तीस और छत्तीस के चौका क्या हो जाएगा, छः चौक चौबीस का चार बच गया दो, और चार बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस। ठीक है, तो लेकिन हमसे जो पूछा जा रहा था इतना कुछ नहीं पूछा जा रहा था, हम लोग का जो आंसर था फाइनल यहीं पे हो जाता है ख़त्म, ये टू होगा, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू, बस यहीं पे छोड़ देंगे तो हमारा जो फाइनल आंसर है वो आ जाएगा कि क्योंकि क्वेश्चन में सिर्फ बोला डिवाइड क्या चीज़ से करना है, तो बस हो गया, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। एक और क्वेश्चन हम कर देते हैं लिख करके, आप समझ जाइएगा आसानी से। ये है, अब इसका हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। फोर ज़ीरो फाइव सिक्स यह डिवाइड होगा टू से, और जब टू से डिवाइड किया जाएगा तो टू ज़ीरो और टू एट आ जाएगा, फिर टू से डिवाइड किया जाएगा तो आ जाएगा one zero one four, two से डिवाइड किया जाएगा तो आ जाएगा आपका फाइव ज़ीरो सेवन। अगेन हम लोग थ्री से डिवाइड करते हैं तो वन सिक्स नाइन आ जाता है, और ये थर्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन, ये थ्री और टू यानी कि सिक्स एक्स्ट्रा है, यानी इसको बोल पाएंगे हम लोग four zero five six is equal to two multiply two multiply two multiply three multiply thirteen multiply thirteen. ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा here four zero five six has एक और दो, दो ही पेयर मिल रहा है यहाँ पे, तो लिख देंगे two pairs of product product and multiple of two uh, two more two and six, uh, sorry two and three, more two and six, दो ज़्यादा मिल रहा है हमें, टू और सॉरी यहाँ पे टू नहीं लिखा है ना, मल्टीपल ऑफ वन, वन एक ज़्यादा क्या है, दो और तीन है, एक ज़्यादा यानी कि एक ज़्यादा है, यानी दो और तीन मल्टीप्लाई करने पे छः, छः से डिवाइड करने पर बात बनेगा, तो हम लिख पाएंगे therefore four zero five six has to be divided by sorry divided by two multiply three that means six, और यही अपना फाइनल आंसर होगा। यहाँ पे वन होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन कर देते हैं, शायद आप लोगों का जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं सी। सी नंबर क्वेश्चन जो है उसमें है थ्री थ्री एट ज़ीरो। चलिए टू से लगाते हैं। टू से लगाने पे वन सिक्स नाइन ज़ीरो आ जाता है। अगेन टू से लगाते हैं eight four and five. Again किससे लगाते हैं, फाइव से लगाते हैं तो आ जाता है one six nine. Again thirteen thirteen, ठीक है, एकदम सही जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने देखा थ्री थ्री एट ज़ीरो जो आया वह इक्वल आ गया किसके, आप देख सकते हैं two multiply two multiply five multiply thirteen multiply thirteen. तो यहाँ हमने देखा three three eight zero has two, दो पेयर है इसका और इसका, two pairs of product and extra क्या चीज आ गया इसमें, फाइव आ गया, ठीक है। एंड मल्टीपल ऑफ वन, एक ज्यादा, वन मोर क्या आया फाइव, एक ज्यादा फाइव आया यानी फाइव से डिवाइड करना होगा। There for बोल सकते हैं three three eight zero has to be divided by five, divided by five, और यही आंसर हो गया, ठीक है। तो आगे जो भी क्वेश्चन बच जाता है आप लोग खुद से कर सकते हो, do yourself. Question number six का जो भी बच गया है, जो भी कहने का मतलब बच गया है हमारे पास एफ तक क्वेश्चन जो बच गया है, डी ई एंड एफ, ये तीनों क्वेश्चन आप लोग खुद करोगे। देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन इसी वीडियो में। तो क्वेश्चन नंबर हम जो सिक्स जो किए थे उसी का जस्ट उल्टा इसमें है कि by what least number should be following number be multiplied to get a perfect square. तो यहाँ पर जिसका पेयर नहीं पूरा आएगा उसका पेयर पुराने के चक्कर में जो नंबर लेना पड़ेगा वही उसका आंसर होगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम लोग ए, ए नंबर में क्वेश्चन है कि नाइन ज़ीरो सेवन फाइव, तो इसका हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। नाइन ज़ीरो सेवन फाइव है, ठीक है। चलिए इसके नीचे लिख करते हैं, थोड़ा गद्दी गद्दी लगेगा लिखने में। तो Nine zero seven five कितना से डिविजिबल हो जाएगा, थ्री से डिविजिबल करते हैं तो आ जाता है three zero two five. Again five से करते हैं तो आ जाता है six zero five. Again five से करते हैं फाइव वन जा फाइव ज़ीरो और ये सॉरी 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 टू और ये फाइव वन जा फाइव। अब यह लगेगा एलेवन से एलेवन टाइम्स। हमने यहाँ से देखा नाइन ज़ीरो सेवन फाइव जो है वह इक्वल आया है three multiply five multiply five multiply eleven multiply eleven. ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो हमने इसमें देखा इन आ, एक और चीज़, चलिए यहाँ पर हम लिख सकते हैं थ्री मल्टीप्लाई फाइव का square मल्टीप्लाई इलेवन का square. अब ध्यान से देखिएगा, अगर यह भी square में होता बात बन जाता, एक थ्री की कमी है यहाँ पे, तो हम यह बोल पाएंगे in order in order to get to get a perfect square the given number should be multiplied by कितना, एक थ्री की कमी है, मल्टीप्लाइड बाय थ्री, और यही आंसर हो गया। कितना आसान था। क्वेश्चन नंबर हम लोग बी देख लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बी देख लेते हैं। बी में है ट्रिपल सेवन सिक्स, बी में है ट्रिपल सेवन सिक्स। चलिए इसका भी हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। ट्रिपल सेवन सिक्स है क्वेश्चन में, ट्रिपल सेवन सिक्स कितना से डिवाइड होगा भाई, तो ये डिवाइड होगा टू से, तो टू से डिवाइड करने पे आएगा three eight eight and eight. चलिए ठीक है, टू से डिवाइड करने पे आ जाएगा one nine four four, two से two nine seven two, two से फोर एट्टी सिक्स, टू से टू फोर थ्री। अब यह लगेगा थ्री से, थ्री से आ जाएगा एट्टी वन, थ्री से आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, थ्री से आ जाएगा नाइन, थ्री से आ जाएगा थ्री। तो इसका इसको देखिएगा आप, seven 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 six is equal to two multiply two multiply two multiply two, one two three four five, one two three four five into three multiply three multiply three, one two three four five.
multiply three multiply three. तो इसको और अच्छे से देखिएगा, पेयर पेयर यानी टू का square मल्टीप्लाई टू का square मल्टीप्लाई पेयर थ्री का square मल्टीप्लाई पेयर थ्री का square multiply two multiply three. ये बेचारा अकेला रह गया है, यानी इसको पेयर चाहिए, और पेयर होने के लिए क्या चाहिए, इसके पास एक टू और इसके पास एक थ्री, यानी सिक्स चाहिए, यानी सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा। तो ये बात हम लिखेंगे कि इन ऑर्डर टू गेट, हमने पाया a perfect square the given number should be multiplied by two multiply three, that means six, यानी सिक्स चाहिए तो यह एक perfect square number बन जाएगा। जो शेष बच जाते हैं question, question number C, question number D, question number E, question number F, question number G और क्वेश्चन नंबर एच, जो आप लोग खुद करोगे और सीखोगे भी, do your self. ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही।